तो आ गई सब, लो फिर मैं भी आ गया, और साथ ही में आ चुका है Spider-Man No Way Home का ट्रेलर, अब इसके ट्रेलर का ब्रेकडाउन करना उतना ही इंपोर्टेंट है, जितना कि हमारे चैनल पर इंट्रो, So, Hello Bingers, मैं Mr.Binger, ये Spider-Man No Way Home ट्रेलर, डिटेल्स, प्लोट और ब्रेकडाउन, और आप देख रहे हैं, बेंज वाच्च्ट! Well, मैंने इस मूवी के बारे में बहुत पहले शॉट में ही बता दिया था, जब मैंने पूरा फेस फोर समझाया था, तो सब क्लियरली एक सास में जानना चाते हो शॉट में, तो उस वीडियो का लिंक आई, बटन, डिस्क्रिप्शन और वीडियो के इन में मिल जाएगा, अब आते हैं इस वीडियो पे, आई मीन इस ट्रेलर पे, अब बेसिकली ये एक ऐसी मूवी है ज़ा मार्वल अपने सिनिस्टर 6 को इंट्रोड्यूस करेगा, अब वो अलग बात है कि इस मूवी में हमें सिनिस्टर 6 की पूरी टीम एक साथ देखने को नहीं मिलेगी, लेकिन आदी टीम तो देखने को मिलेगी बॉस, तो हमें सबसे पहले दिखेंगे डॉकॉक यानी डॉक्टर अक्टोपस जो आते ही हाई पीटर बूलते हैं, कितना सब है मानुस हैं, और दिखेगा इलेक्ट्रो अपनी यलो एलेक्ट्रिसिटी की पावर के साथ, और साथ ही दिखेगा ग्रीन गॉबलिन, अब और क्या चाहिए? अरे हाँ, स्पाइटर मैन भी तो चाहिए है, उसके बार हम तो बता नहीं भूल गया है। वेल, इस मूवी में पीटर पार्क की आइडेंटिटी रिवील हो चुकी है। अब सब जानते हैं, स्पाइडर मैन की मास के पीचे किसका अधार कार्ट चलता है। पीटर की आइडेंटिटी रिवील होने की वज़े से, उसे कहीं प्रॉब्लिम्स का सामना करना पड़ता है। उसके दुश्मानों को अब उसकी खबर रहती है। और रहती कहती का सर्व मेडिया वाले पूरी कर देते हैं। और इतनी परिशानियों को धूर करने वो जाता है डॉक्टर स्ट्रेंट के पास। और उन्हें अपनी प्राइवेसी मिंटेन करने की बात समझाता है। अब मार्वल सिनिमाटिक उनिवर्स में कहीं सूपर हीरोज के आरेंटरी पहले ही रिवील हो चुकिया और वो उसके साथ एकदम चिल कर रहे हैं। लेकिन कहीं सूपर हीरोज ऐसे भी हैं जिनने अपनी प्राइवेसी मिंटेन करना पसंद है। और उन में से ये एक है स्पाइडर मैन। अब पीटर डॉक्टर स्ट्रेंज को अपनी प्राइवेसी मिंटेन करने की बात समझाता है। वो पूरी तरह मानते नहीं, लेकिन पीटर पूरी तरह मनवा लेता है, उन्हें पटा लेता है, अब स्पाइडर मैन ऐसी थोड़ी बन गया, अब डॉक्टर स्ट्रेंज एक ऐसे स्पेल कास्ट करते हैं, जिससे पूरी दुनिया उसके आइटेंटिटी के बारे में भूल जा अब ये स्पेल बहुत बड़ी प्रॉब्लम क्रियेट कर देगा, क्योंकि आज भी स्पाइडर मैन को कहीं टेक्नोलजी की ज़रूरत स्टार्क इंडस्ट्री से पढ़ती है, अब तो उसे वहाँ पर कोई जानता ही नहीं, तो उसकी मदद कौन करेगा, ये तो बात हुई प पर फोकस करें, तो वहाँ पर हमें दिखता है D.O.D.C. यानि Department of Damage Control, और मैं उमीद करता हूँ आपको Spider-Man Homecoming में से ये Damage Control का Department याद ही होगा, ये वही लोग है जिनने जिम्मा दिया गया था, एवेंजर्स की फाइट के बाद खंडर और जो रुइन्स बच्च थे उसको सा रखता है, ऐसा कोई मेजर इवेंट होगा, जो पीटर को MCU Multiverse के अलगले कॉर्नर में भेजदेगा, या फिर अलाव करेगा बाकी Spider-Man की वेरियंस को इस सेक्रेड टाइम लाइन में एंटर करने के लिए, इसके अलावा हम बात करेंगे Black and Gold Spider-Man कॉस्ट्यूम की, ये बहुत ही पीटर पार्कर का कोई वेरियंट है, जो Multiverse में कहीं पर exist कर रहा है, और अब एक ऐसी चीज जिसे नोट करना बहुत जादा important है, वो है Dr. Octopus का Hello Peter बोलना, अब वो ये Hello Tom Holland वाले पीटर पार्कर को बोल रहे है, या फिर ऐसा possible है कि वो किसी entirely अलग पीटर पार्कर को ऐसा बोल भी आएगी और हमारे चैनल पर उसकी explanation, तो इसलिए वो वीडियो मिस ना करें तो हमारे चैनल को like, subscribe और share करना बिलकुल मत भूलना, with that's it, signing off, keep watching, Ben Watched